आज हम बनाएँगे हरी प्याज और आलू की सब्ज़ी। नमस्कार। पहले हम लेंगे तीन से चार आलू, एक प्याज, एक टमाटर और थोड़ी सी अदरक कटी हुई। हरी प्याज को मैंने साफ़ करके अच्छी तरह से इसको निकाल लिया है और धो लिया है। अब हम इसे काटेंगे। सबसे पहले मैं spring onion मतलब कि हरी प्याज को सही से मीडियम साइज़ में काट लूँगी। आपसे जैसे कटे आप वैसे काट लीजिए। छोटी बड़ी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये तो गली जानी है। मेरी हरी प्याज में आगे की गांठें ज़्यादा मोटी नहीं थी तो इसलिए मैं अलग से भी प्याज डाल रही हूँ। वैसे आप प्याज ना डालना चाहें तो भी ठीक है। मैंने लिया है कढ़ाई में एक चमचा सरसों का तेल। सरसों के तेल को हम अच्छी तरह से पका लेंगे। आप रिफाइंड ऑयल में या किसी और ऑयल में बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद मैं डालूँगी इसमें आधा चम्मच जीरा, कटी हुई प्याज और हरी मिर्च, अदरक, कटे हुए टमाटर, सबको हमें एक के बाद एक डाल लेना है। आप चाहें तो ये सारी चीज़ें एक साथ भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें मिला दूँगी कटी हुई हरी प्याज। इनको हम सही से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए। इसके बाद हमने कटे हुए आलू मिला लेने हैं। ये रेसिपी मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ, इसे कोई भी बना सकता है। इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम मिलाएँगे इसमें अपने मसाले। हम मिलाएँगे आधे चम्मच हल्दी पाउडर, आधा ही चम्मच मिलाएँगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा आधा चम्मच नमक दो बार। आप चाहें तो एक बार में एक चम्मच नमक भी डाल सकते हैं। इन मसालों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। याद रहे हमें गैस को हल्का ही रखना है। मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है क्योंकि spring onion जब धोते हैं तो उसमें ही बहुत सारा पानी रह जाता है। आपको अगर ज़रूरत लगे तो आधा कप पानी डाल सकते हैं। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी। पाँच मिनट बाद हम अपनी सब्ज़ी को थोड़ा सा चला लेंगे।
अब मैं मिलाऊँगी इसमें आधे से थोड़ा सा कम गरम मसाला। गरम मसाले को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और सब्ज़ी को दो से तीन मिनट के लिए हल्की गैस पर ढककर रख देंगे। ये देखिए, हमारा गरम मसाला भी सही से मिक्स हो गया है और, और हमारे आलू भी गल गए। हमारी Hari pyaz aur Aloo ki sabzi बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसे खाने के लिए सर्व करेंगे। इस रेसिपी को कोई भी आसानी से बना सकता है, ना तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है और ना ही ज़्यादा टेंशन लेनी है। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ एक बार कमेंट करके ज़रूर
बताएँ।
हमारी इस रेसिपी को एक बार घर में ट्राई ज़रूर करें, आप भी खाएं और पूरे फैमिली को भी खिलाइए। हमारी ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।